हेलो दोस्तों, आप भी एक android यूज़र हो और क्या दोस्तों आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा गर्म होता है? दोस्तों बहुत सारे android यूज़र हैं जिनका जो फ़ोन है वो बहुत ज़्यादा heat होता है, गर्म होता है। जब भी दोस्तों अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं या फिर दोस्तों अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं तो उनका फ़ोन जो है दोस्तों काफ़ी गर्म हो जाता है। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको कुछ सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। अगर वो सब सेटिंग दोस्तों आप अपने android phone में अप्लाई कर लोगे तो दोस्तों आपका android phone जो है वो पहले से दोस्तों गर्म होना जो है वो कम हो जाएगा। मतलब कि दोस्तों गर्म होना, heat होना पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। बस दोस्तों आपको यही सब सेटिंग को अपने mobile में अप्लाई करना है एंड दोस्तों ये सब सेटिंग को आपको फॉलो करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप, आप देख रहे हो knowledge guruji. तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू करने से पहले आपको सिर्फ तीन बात बताने वाला हूँ। ये तीनों बात दोस्तों आपको फॉलो करना है। अगर दोस्तों आप ये फॉलो कर लिए तो आपका android phone जो है वो पहले से गर्म होना कम हो जाएगा। तो सबसे पहला जो है दोस्तों, आपको जब भी अपने फ़ोन को चार्ज में लगाना है तो दोस्तों हमेशा याद रखिएगा कि आप जहाँ पे चार्ज में लगाते हो android phone को, वो एरिया जो है, वो जगह जो है वो गर्म ना रहे। हमेशा दोस्तों आपको अपने android phone को ठंडे जगह रख कर ही चार्ज करना है। मतलब कि दोस्तों आप ऐसे किसी रूम में अपने फ़ोन को चार्ज मत लगाइएगा जिस रूम का दोस्तों टेम्परेचर जो है वो काफ़ी गर्म है। मतलब कि दोस्तों आपका फ़ैन चालू रहे उस रूम में, उसी जगह दोस्तों आपको अपने फ़ोन को चार्ज में लगाना है। क्योंकि दोस्तों अगर आपका रूम अगर गर्म रहेगा तो दोस्तों डेफिनेटली आपका फ़ोन जो है वो गर्म होगा ही होगा। इसीलिए दोस्तों आप अपने android phone को ठंडे जगह चार्ज में लगाया करिए। एंड दोस्तों दूसरा बात जो है, बहुत लोग दोस्तों क्या करते हैं, दिन भर अपने फ़ोन का इंटरनेट जो है उसको दोस्तों ऑन रखते हैं, mobile डेटा जो है उसको दोस्तों ऑन रखते हैं। तो दोस्तों ऑन रखिए दिन भर, कोई problem नहीं है। लेकिन दोस्तों जब भी आप अपने android phone को चार्ज में लगाते हो तो हमेशा दोस्तों अपने फ़ोन के डेटा को बंद कर दिया करिए। क्योंकि दोस्तों अगर आपका mobile डेटा ऑन रहेगा एंड दोस्तों आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाए रहोगे तो हमेशा दोस्तों आपके android phone में किसी न किसी का नोटिफिकेशन जरूर आएगा। किसी भी application का दोस्तों नोटिफिकेशन आता रहता है, जिसके कारण से दोस्तों आपके फ़ोन की बैटरी जो है वो काफ़ी जल्दी ड्रेन होता है। एंड दोस्तों फिर चार्ज में लगा रहता है तो बैटरी एक बार ड्रेन होगा, एक बार चार्ज होगा तो दोस्तों डेफिनेटली आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो गर्म होगा ही होगा। एंड दोस्तों अगर आपके फ़ोन की बैटरी गर्म होगी तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपका फ़ोन जो है वो heat होना स्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं तो हमेशा दोस्तों mobile डेटा को बंद कर दिया करिए। तो ये दोस्तों आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको दोस्तों बंद करना है या फिर नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों आजकल जो android phone है वो 30 मिनट में ही फुल चार्ज हो जाते हैं। तो अगर दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट कॉल नहीं आता है तो आप दोस्तों हमेशा अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड पर डाल के चार्ज किया करिए।
इससे दोस्तों आपको दो फ़ायदा है, एक तो आपका फ़ोन जो है वो जल्दी चार्ज हो जाएगा, फास्ट चार्ज होगा। दूसरा दोस्तों आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो सिर्फ चार्ज होगी और दोस्तों कोई प्रोसेस नहीं होगा आपके फ़ोन में। तो आपका android phone जो है दोस्तों heat भी नहीं होगा, गर्म भी नहीं होगा एंड दोस्तों फास्ट चार्ज भी हो जाएगा आपका android phone. तो दोस्तों अगर आपको इम्पोर्टेंट कॉल नहीं आता है तो आप अपने android phone को फ्लाइट मोड पर डाल के दोस्तों चार्ज किया करिए। ये दोस्तों आपके ऊपर निर्भर है कि आपको फ्लाइट मोड पर डालना है या फिर नहीं डालना है। तो ये तीन बात दोस्तों आपको फॉलो कर लेना है। अगर ये तीन बात दोस्तों आप फॉलो कर लिए तो आपका जो android phone है वो दोस्तों heat होना पहले से काफ़ी कम हो जाएगा। एंड दोस्तों मैं दो तीन सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, तो चलिए दोस्तों चलते हैं mobile स्क्रीन पे और जानते हैं कौन सा है वो तीन सेटिंग। हेलो दोस्तों, जो मैंने आपको ये वीडियो के स्टार्टिंग में तीन टिप्स जो दोस्तों बताया था उसको आप ज़रूर से ज़रूर फॉलो करिएगा। फिर दोस्तों आपका android phone जो है वो heat होना बंद हो जाएगा पूरी तरीके से। तो ज़रूर से दोस्तों आपको तीनों टिप्स को फॉलो करना है। एंड दोस्तों जो मैं आपको तीन सेटिंग और बताने वाला हूँ उसके लिए दोस्तों आपको अपने mobile के सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको दोस्तों एक ऑप्शन दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग्स का। इसमें दोस्तों आपको क्लिक कर देना है एडिशनल सेटिंग्स पे। फिर नीचे की तरफ दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा डेवलपर ऑप्शन का। इसमें दोस्तों आपको दो सेटिंग को अप्लाई करना है। डेवलपर ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहीं पे दोस्तों एक ऑप्शन दिख जाएगा keep screen on while charging. अगर दोस्तों ये आप ऑन रखते होगा तो इसको दोस्तों हमेशा आप बंद कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इसको ऑन रखने से कोई मतलब नहीं होता है। इसको दोस्तों आप ऑफ कर दोगे तो ये होगा कि आप जब भी अपने फ़ोन को चार्ज में लगाओगे तो आपका स्क्रीन जो है दोस्तों बंद हो जाएगा। अगर ये ऑन रखोगे दोस्तों क्या होता है तो जब भी आप अपने mobile को चार्ज में लगाओगे तो आपका स्क्रीन जो है दोस्तों बंद नहीं होगा। अगर दोस्तों आपका स्क्रीन बंद नहीं होगा और फ़ोन चार्ज होगा तो दोस्तों डेफिनेटली आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो गर्म हो जाएगी। अगर बैटरी गर्म होगा तो दोस्तों आपका mobile जो है वो heat होगा ही होगा। तो हमेशा दोस्तों आप इसको बंद कर दिया करिए, ऑन मत रखिएगा। आपको स्क्रॉल करके दोस्तों नीचे की तरफ चले जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक सेटिंग को सर्च करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आपको दोस्तों इस पर क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। क्यों दोस्तों आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस क्लिक करना है? क्योंकि जब भी आपका फ़ोन चार्ज होगा तो दोस्तों किसी भी application को बैकग्राउंड में नहीं चलना है। अगर दोस्तों बैकग्राउंड में कोई भी application रन करेगा तो आपके फ़ोन की जो बैटरी है उसको ड्रेन करेगा। बैटरी दोस्तों ड्रेन करेगा तो बैटरी आपका गर्म होगा चार्ज करते टाइम। एंड दोस्तों आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो गर्म होगा तो आपका फ़ोन भी दोस्तों गर्म होगा ही होगा। इसलिए दोस्तों आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। ये था दूसरा नंबर का सेटिंग। अब दोस्तों आखिरी और तीसरा नंबर का सेटिंग भी आपको इसी android phone में करना है। तो आपको दोस्तों बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाता है apps का, ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है, मतलब कि दोस्तों ऑल ऐप पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे सभी application आपके शो करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो आपने प्ले स्टोर से application को डाउनलोड किया है सिर्फ उसी पे ये सेटिंग को अप्लाई करना है। फ़ोन के application में दोस्तों आपको ये सेटिंग को अप्लाई नहीं करना है।
जो भी application थर्ड पार्टी application उस पर ये सेटिंग अप्लाई करना है। तो यहाँ पे दोस्तों पहला नंबर जो application है अमेजोन है, तो इसको दोस्तों मैंने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है। तो इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है, डेटा यूसेज पे जाना है एंड दोस्तों बैकग्राउंड डेटा जो है आपको इसको बंद कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों जितने भी आप थर्ड पार्टी application डाउनलोड करते हो सभी पे दोस्तों आपको यही सेटिंग को अप्लाई करना है, बैकग्राउंड डेटा को बंद कर देना है। क्यों दोस्तों बंद करना है? क्योंकि दोस्तों आप जब भी अपने फ़ोन को चार्ज करोगे, बहुत लोग दोस्तों नेट ऑन रख लेते हैं, तो दोस्तों आपका नेट ऑन रहेगा, फ़ोन चार्ज होगा, तो दोस्तों आपके फ़ोन के जो application है वो बैकग्राउंड में डेटा को खर्च करेंगे, बैकग्राउंड में रन करेंगे। दोस्तों application जो बैकग्राउंड में जब रन करेंगे तो दोस्तों आपकी बैटरी जो है वो ड्रेन होगा, ड्रेन भी होगा, फ़ोन जो है वो चार्ज भी होगा। तो दोस्तों बैटरी जो है वो गर्म होगा, बैटरी दोस्तों गर्म होगा तो आपका फ़ोन भी जो है वो heat होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको दोस्तों जितने भी थर्ड पार्टी application है सब पे यही सेटिंग को अप्लाई करना है। सिर्फ दोस्तों थर्ड पार्टी application पे ही आपको अप्लाई करना है और किसी application में अप्लाई नहीं करना है। तो अगर दोस्तों ये सब सेटिंग आप अपने फ़ोन में अप्लाई कर लोगे एंड दोस्तों जो तीन टिप्स मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग बताया था वो अप्लाई कर लोगे तो आपका फ़ोन जो है दोस्तों गर्म नहीं होगा, heat होना दोस्तों बंद हो जाएगा। तो यही था दोस्तों वीडियो। तो I hope दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड दोस्तों चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।